18 अप्रेल वर्ष 1869 में भारत के पहले स्वाधिनता संग्राम के प्रमुक सेनानायक तांत्या टोपे को क्रांति में निलनायक भूमिका निभाने पर हासी की सजादी गई उनका वास्तोविक नाम रामचंद्र पांडुरंग राओ था उन्होंने न सिर्फ 1867 में स्वतंत्रता संग्राम के नियु रखी बलकि पूरे देश में आजादी की चेतना का सूत्रपात किया 1867 के महान विद्रोव में उनकी भूमिका सबसे महत्तोपूर्ण, प्रियनादायक और बेजोड थी जब 1867 का विद्रोव शुरू हुआ तो तात्या टोपे ने अंग्रेजों को कानपुर छोड़ने पर मजबूर कर दिया उन्होंने कई युद्धों में रानी लक्षिमी बाई का भी साथ दिया साथ अप्रेल वर्ष 1869 में तात्या टोपे को प्रिटिश सेनाओं द्वारा पकड़ लिया गया और 18 अप्रेल को ही मध्य प्रदेश के शिवपूरी में हजारों लोगों की उपस्तिती में खुले मैदान में फासी पल लटका दिया गया 18 अप्रेल वर्ष 1925 में महान वेग्यानिक अलबर्ड आइंस्टाइन का निधन हुआ आइंस्टाइन ने विशेश सापेक्षता और सामान्य आपेक्षता के सिधान्त साइथ कई योगदान दिये उन्होंने 300 से अधिक वेग्यानिक शोत पत्रों का भी प्रकाशन किया वर्ष 1999 में टाइम पत्रिका ने आइंस्टाइन को शताब्दी पुरुष गोशित किया भारती महान गणितक कि सत्येंद्र नाद बोस और आइंस्टाइन ने मिलकर बोस आइंस्टीन स्टेटिस्टिक्स की खोच की उन्हें सेधान्तिक भौतिकी में विशेश कर प्रकाश विद्युत उत्सरजन की खोच के लिए वर्ष 1921 में नोबेल पुरुषकार से सम्मानित किया गया